Good morning all of you. I am Doctor Shashi Bala Tiwari, Assistant Professor, Department of History, DAV PG College Siwan. इसके पहले वाले लेक्चर में हम लोग एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ चोलाज के अंतर्गत सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन और प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन की चर्चा किए। अब उसी कनेक्शन में हम लोग चोलों के अधीन लोकल self Government की चर्चा करते हैं, जिसको हम लोग चोलों का स्थानीय स्वशासन कह सकते हैं, स्थानीय शासन कहते हैं। चोलकालीन लोकल self Government के बारे में हमें जानकारी दक्षिण भारत की अभिलेखों से होती है। स्थानीय शासन में पाई जाने वाली असाधारण क्षमता इस युग की विशेषता थी। स्थानीय मामलों के प्रशासन के लिए एक उच्च स्तर की प्रणाली का विकास हुआ था और इस प्रणाली को हम लोग वेरियम कहते हैं, वेरियम कहा जाता था। लोकल self Government के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण संस्था ग्राम सभा थी। ये सभाएँ जनपद के प्रबंध में प्राय स्वतंत्र थी और इन्हें व्यापक अधिकार भी प्राप्त था। सभाएँ ही ग्राम की भूमि की स्वामिनी थी और हर प्रकार की भूमि उनके अधीन थी। जंगल काटकर नई भूमि तैयार करना उनका मुख्य काम था। इसके अतिरिक्त जंगल साफ कर कृषि के लिए भूमि तैयार करना, टैक्स कलेक्ट करना, धार्मिक न्यास के रूप में भूमि या द्रव्य का दान स्वीकार करना, गाँव के सदाचार गाँव के सदाचार को बनाए रखना, न्याय और दंड का पालन करना, मठों के माध्यम से शिक्षा का प्रबंध करना, आय व्यय का हिसाब रखना, ये सारे कार्य भी ग्राम सभा को ही करने पड़ते थे। ग्राम सभा की बैठक नियमानुसार होती थी। सभा के सदस्य गाँव के निवासियों द्वारा निर्वाचित होते थे और निर्वाचन और सदस्यता की योग्यता के नियम बने हुए थे। प्रत्येक सभा शासन की सुविधा के लिए कई समितियों में बटी हुई थी, जैसे सामान्य प्रबंध समिति, उपवन समिति, सिंचाई समिति, कृषि समिति, लेखा जोखा समिति, शिक्षा समिति, भूमि प्रबंध समिति, मार्ग समिति, न्याय समिति, देवालय समिति इत्यादि। प्रत्येक गाँव कुटुंब में बटा हुआ था और निर्वाचन में खड़े होने की विशेष योग्यताएँ या अयोग्यताएँ थी। आयु, शिक्षा, आचार, रहने के तरीके, संबंध, सामाजिक स्थिति आदि पर ये निर्भर करती थी। सदस्य एक वर्ष के लिए ही निर्वाचित होते थे। अपराधी की सदस्य अपराधी को सदस्यता से अलग कर दिया जाता था। सदस्य ईमानदार और कर्तव्यनिष्ठ होते थे। वे अपने आचरण से दूसरों के लिए आदर्श उपस्थित करते थे। आय व्यय का हिसाब ठीक से रखा जाता था। गाँव की रक्षा, सड़क, सिंचाई, शिक्षा और मनोविनोद की व्यवस्था भी ग्राम सभा ही करती थी। स्थानीय शासन से जनता में आत्मनिर्भरता बनी रहती थी और केंद्रीय सरकार का दायित्व भी हल्का होता था। राज्य का मुख्य उद्देश्य शांति सुव्यवस्था कायम रखना था और इसमें ग्राम सभा से काफी सहायता मिलती थी।
चोलकालीन अभिलेखों से ग्राम सभाओं के संबंध में बहुत सारी जानकारी हमें मिलती है। ग्राम दो प्रकार के होते थे, पहला ऊर और इसके सभा को उरार कहते थे और दूसरा ब्राह्मणों की सभा जिसे चतुर्वेदी मंगलम कहते थे और इनकी संस्था को सभा कहते थे। कुछ अभिलेखों के अध्ययन से यह ज्ञात होता है कि ग्राम को तीस भागों में विभाजित कर दिया जाता था और प्रत्येक भाग के निवासी कुछ व्यक्तियों को चुनते थे, जिनमें कुछ योग्यताओं का होना अनिवार्य था। जैसे जो योग्य व्यक्ति थे उनके पास डेढ़ एकड़ से अधिक भूमि होना चाहिए, अपनी भूमि पर उन बना हुआ मकान होना चाहिए, थर्टी फाइव से सेवेंटी ईयर के बीच उनका एज होना चाहिए, वैदिक ग्रंथों तथा ब्राह्मण मंत्रों से परिचित होना चाहिए। इससे यह पता चलता है या यह स्पष्ट होता है कि गाँव में सभी लोगों को मतदान का अधिकार नहीं था। समिति में कभी-कभी स्त्रियों को भी लिया जाता था। सभा के सदस्यों द्वारा ही समितियों के सदस्य निर्वाचित होते थे। राज्य के सभी कार्य प्रायः ग्राम सभाओं को करना पड़ता था। ग्राम सभाओं के अधिकार में केवल अस्थायी सेना नहीं रहती थी। मंदिर, सार्वजनिक संस्थाओं की देखरेख, यातायात, राजपथ, न्याय, शिक्षा आदि ऐसा कोई भी काम न था जो ग्राम सभा के अंतर्गत न हो। विभिन्न समितियों के कार्यों की प्रतिवर्ष जाँच कराने के लिए एक अन्य समिति होती थी। दो ग्राम सभाओं में परस्पर विवाद उठने पर राज्य हस्तक्षेप करता था। स्थानीय शासन में जनता में आत्मनिर्भरता रहती थी और केंद्रीय शासन का दायित्व भी हल्का रहता था। चोलों के समय में एक योग्य नौकरशाही तथा सक्रिय स्थानीय संस्थाओं के माध्यम से शासन की निपुणता एवं शुद्धता का एक उच्च आदर्श प्राप्त हो गया था। चोलकालीन शासन की सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि इन लोगों ने काफ़ी हद तक सामंतों के चंगुल से अपने को मुक्त रखा और कृषकों और ग्रामीणों से अपना सीधा संपर्क बनाए रखा। युग के दृष्टिकोण से यह एक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। स्थानीय शासन की प्रमुखता के बावजूद केंद्रीय नियंत्रण अस्पष्ट था। राजा चक्रवर्ती गल के पदवी से विभूषित था और चोल शासन पद्धति में राजगुरु या पृष्ठ का बड़ा ही महत्वपूर्ण स्थान था। शासन चलाने के लिए एक सुसंगठित और समन्वित नौकरशाही थी और उसी के माध्यम से केंद्रीय शासन का नियंत्रण रखा जाता था। समय समय पर राजा स्वयं भी निरीक्षण यात्रा पर निकलते थे और इससे शासन प्रणाली पर अच्छा प्रभाव पड़ता था। शासन के सर्वोच्च अधिकारी को पेरुदरम और सबसे नीचे वाले अधिकारी को सिरुदरम कहते थे। ये हम पहले भी बता चुके हैं। सिंचाई पर भी विशेष ध्यान दिया जाता था, जिससे कि कृषक खेती में संलग्न रहे और राष्ट्र की संपन्नता बनी रहे। इस तरह से हम लोग चोलकालीन शासन व्यवस्था का कंप्लीट अध्ययन कर लिए। अब चोल, चोलकालीन शासन व्यवस्था से रिलेटेड यदि और कोई प्रश्न हो, तुम्हारे मन में कुछ प्रश्न उठता है तो उसको पूछो, व्हाट्सएप में लिखो, फिर हम लोग डिस्कस करेंगे। Okay, thanks.